अगर पूरी दुनिया में बारत की पोजीशन देखनी है तो हैपिनेस इंडेक्स में हम 216 में एक सो ठार में नंबर पर थे और अब 126 में नंबर पर चलेगे ग्लोबल हंगर में हम 111 में नंबर पर हैं 125 देशों में और जिन हमारे जो प्रोसी देश हैं जिनको हम मुलक भी निसामिते हो वह भी मारे देश से आगे निकल रहे हैं और सबसे हरानी की बासवापती जी आपको होगी एक रिपोर्ट के इन्वार्मेंटल परफॉर्मस इंड विशवगुरु बनेगे सर्फ सिर्फ बातों से विशवगुरु नी बनेगे पूरे देश के हलाज यह हैं के 140 क्रोड की पॉपुलेशन में सिर्फ सबाद 4 क्रोड लोग हैं जिनकी सेलरी जिनकी कमाई महीने की 25,000 से जादा है अब सोचिए जिनकी 25,000 से महीने की सेलरी कम ह क्या वो किस तरह का कोई संमान जनक जीवन को उपतीज कर रहे होंगे यहाँ पर मननिया, वित मंत्री जी ने बड़े गर्ब से कितने वार पता नहीं कहा के जी प्चासी करोड़ लोगों को हम राशन दे रहे हैं, अपचासी करोड़ लोगों को राशन दे रहे हैं, जे कोई की बात नी मुझे लगता के सरकार के लिए शर्म की बात है कि पिछले दस साल में आप पचासी क्रोड लोगों को गरीवी से बात निकाल पाएं और आप इसकी चीज को बड़े गर्ब से बता रहे हैं बैजा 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 और सर बैजा ऐसे देश आगे नहीं बड़ेगा और सर अगर मैं लास्ट में अपने शेतर पंजाब की बात करूँ क्योंके सर वैसे तो किसी परदेश का ध्यान नी रखा गया अगर मैं पंजाब की बात करूँ सर फलर्ट के लिए बजट आपने लौट किया आपने का जी साम में फलर्ट जाए बिहार में फलर उत्राखड में फ्लट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट कि 3-3-2 फुट मिटी चड़ गई और वहां मैं दावे से कह सकता हूं कि अगले बीर साल भी वहां कीती नहीं हो सकती और सब 2 मिन सर 2 मिन और सर मैं पंजाब के point of view से कहूं कितनी नफ्रत पंजाब से क्यों है जिस पंजाब का बलीदा ने इतना बड़ा रहा कि देश को अयाल करवाने के भी हमारी असी प्रज़न करवानी है और उसके बाद भी सर पंजाब के किसी गाउं में जाएए आपको कोई भी गाउं में ऐसा नहीं मिलेगा कि जिस गाउं में हमारे शीद की मूर्ती नहों जिसने सरहद पर राखी करती अपनी जान करवानी आज भी कोई दिन नहीं होगा कि तरंगे में लिप्टी लाश हमारे नौजवानों की हमारे गाओं में हमारे पंजाब में नाती हो और उसका आप जिकर तक नहीं करते जिस बात के लिए आप कहा रहे हैं कि जी देश आतम निर्वर हो गया आतम निर्वर करने में भी सबसे बड़ा योगदार हमारे किसानों का है और वो कि ऐसे नहीं हुआ हमें मूले अतार ना पड़ा हमें अपना पाणी परवाद कर लिए हमें अपनी दर्थी परवाद कर लिए और पंजाब से कैंसर एक्सप्रस ट्रेन जाती है सर राजस्थान वो इसलिए जाती है क्योंकि देश का पेड़ बरने का काम पंजाब कर रहा है और आप उसके लिया हमें देगवाद कर रहे है हमारी जाजकी अधा कर आपने पंद्रह का छपीज़ प्रिमें से نिकाल दी सो सर मेरी मांग है कि पंजाब को स्पेश्ल पेकेज दिया जाए हमारी अंडर्स्टरी परभाद हो रही है उसके लिए श्पेशल पैकेज दिया जाए और ये बज़े मैं कहूंगा कि सिर्फ उनमान में निवाल जी